नहरू मेमोरियल म्यूजियम एंड लाइबरेरी का नाम बदल दिया गया है। अब इससे प्रधानमंत्री म्यूजियम एंड सोसाइटी के नाम से जाना जाएगा। इस फैसले के बाद से राजनीती भी शुरू हो गई है। इसको लेकर विपाक्षिदल लगातार विरोध कर एक और कॉंग्रेस और बिजेपी के बीज वाकिय युद्ध जारी है तो दूसरी और उधव ठाकरे गुट के नीता और सांसा संजराउत ने भी मूदी सरकार पर हमला किया है। इस देश में प्रधान मंत्री और भी हुए हैं अटल जी, इंद्रा जी, लाल बहादूर शास्तिरी सभी ने देश के लिए काम किया है। जिसमें दूसरे प्रधान मंत्रियों के काम को भी जगह मिले लेकिन म्यूजियम का नाम बदलने की जरूरत नहीं है आगे उन्होंने कहा कि पंडित नहरू ने देश को बनाने में योगदान दिया है उन्होंने आजादी की लडाई में भी योगदान दिया था उन्हीं के नाम पर ये पंडित जवाहर लाल नहरू प्राइम मिनिस्टर म्यूजियम हो सकता था लेगिन आप लोग इत्यास को खत्म करना चाहते हो जो हमारे पुराने हीरो है जिन्होंने देश बनाया उन सब को मिटाना चाहते हो पंडित नहरू से नफरत के कारण ये किया दे ले गया है तो महीं कोंग्रेस ने नाम बदले जाने को लेकर केन सरकार पर संक्रिन सोच और प्रतिशोद से काम करने का आरूप लगाया कोंग्रेस ने कहा कि इमारतों के नाम बदलने से विरास्ते मिटा करते कॉंग्रेस अध्यक्ष मलिका आरजुन खडगे ने इसको लेकर ट्वीट किया था जिसमें उन्होंने लिखा था जिनका कोई इतिहास ही नहीं है वो दूसरों के इतिहास को मिटाने चले हैं नहरू समारक संग्राले एवं पुस्तकाले का नाम बदलने के कुचसित प्रयास से आधुनिक भारत के शिर्पकार और लोकतंत्र के निर्भिक प्रहररी पंडी जवाला नहरू जी की शक्सियत को कम नहीं किया जा सकता इससे केवल बीजेपी आरेसेस की ओची मान सकता और ता